तो दीदी आज के वीडियो में बात करने वाले हैं clf की उप समितियों के बारे में। एक दीदी ने कमेंट करके हमसे पूछा था, आप इनका कमेंट यहाँ पर देख सकती हैं। सत्यवती नायक आईडी से यहाँ पर दीदी ने हमें कमेंट किया है कि clf में कितने उपसमिति हैं, उसके क्या क्या कार्य होता है, विस्तार से बताइए मैम, वीडियो बनाइए मैम। तो मैंने इन दीदी के रिक्वेस्ट पर वीडियो बनाई है, जिससे आप सभी दीदी को भी काफ़ी अच्छी जानकारी मिलने वाली है। क्योंकि अगर आप समूह से जुड़ी हैं तो ग्राम संगठन से भी जुड़ी होंगी और ग्राम संगठन clf में जुड़ा होता है। clf से क्या क्या कार्य होते हैं समूहों के लिए, clf की उपसमितियां क्या कार्य करती हैं, इनके बारे में जानना समूह की दीदी के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो वीडियो को पूरा एंड तक अच्छे से देखिएगा और साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि और दीदी को भी जानकारी हो जाए। वीडियो को पहली बार देख रही हैं, समूह से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दीदी यहाँ पर हम आपको बता दें, कोई भी समूह ग्राम संगठन से जुड़ता है तो वहाँ पर भी पदाधिकारी, उपसमिति ये सब होती हैं, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। आपको लिंक ऊपर आई बटन में लास्ट में स्क्रीन पर मिल जाएगा, देखिएगा अगर आपको नहीं पता है। इसी तरह से clf में भी उपसमितियां होती हैं। अब इम्पॉर्टेंट ये है कि clf में कौन-कौन सी उपसमितियां होती हैं और जब एक clf का गठन होता है तो उस समय कौन-कौन सी उपसमितियां जो है वो गठित की जाती हैं और कितनी उपसमितियां clf में होनी चाहिए, इस पर हम लोग बात करेंगे। और सभी उपसमितियों के क्या काम है, क्यों गठित की जाती हैं, इस पर भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगी तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे उपसमिति का गठन, कार्य एवं उत्तरदायित्व। ये clf क्लस्टर यानी कि संकुल स्तरीय संघ की उपसमितियों के बारे में जानकारी है। सबसे पहले ये है कि उपसमिति की जरूरत क्यों होती है। तो संकुल संघ ग्राम संगठनों का एक बड़ा मंच है जो ग्राम संगठन के लिए विभिन्न गतिविधियों को संचालित करेगा। इससे संकुल संघ के कार्यों एवं उत्तरदायित्वों में वृद्धि होगी। संकुल संघ स्वयं अपने स्तर से कार्यों एवं उत्तरदायित्वों का निष्पादन करवाएगा। इन्हीं कार्यों एवं उत्तरदायित्वों के निर्वहन हेतु उपसमिति का गठन किया जाएगा। ये उपसमितियां संकुल संघ के निम्न कार्यों में मदद करेंगी। यानी उपसमितियां क्या-क्या कार्य संकुल में करेंगी, अब ये बताया जा रहा है। नंबर पहला है ग्राम संगठन के कार्यों को देखरेख करना। यानी जो उपसमितियां बनेंगी उनमें से कुछ उपसमितियां होंगी जो कि निगरानी करेंगी ग्राम संगठनों की, और ग्राम संगठन में समूह जुड़े होते हैं तो प्रत्येक समूहों की भी निगरानी ही होगी एक तरीके से। फिर है ग्राम संगठन एवं संकुल संघ के बीच समन्वय स्थापित करना। तो ग्राम संगठन और संकुल के कार्यों के बीच उनके लेन देन के, फंड के आदि का समन्वय रखना, तालमेल बिठाए रखना।
फिर है ग्राम संगठन से संबंधित प्रशिक्षणों में उप समितियां सहायता करेंगी। विभिन्न प्रकार की ट्रेनिंग, प्रशिक्षण आदि है तो उसमें भी उप समितियों की सहायता ली जाएगी। फिर है वित्तीय तथा गैर वित्तीय संस्थाओं से जुड़ाव में मदद करना, यानी कि पैसे का लेन देन वाली संस्थाएं, ठीक है, वित्तीय संस्थाएं, गैर वित्तीय संस्थाएं, इनसे जुड़ाव में मदद करने का कार्य समितियां कराएंगी। सामाजिक मुद्दों से संबंधित कार्यों की जानकारी देने की भी समितियां होंगी, जो सामाजिक मुद्दों से संबंधित कार्यों की जानकारी देखरेख निगरानी करके जो है बताएंगी जा करके अपनी मीटिंग में। तो सामाजिक मुद्दों में क्या होता है, बाल विवाह है, नशाखोरी है और दहेज प्रथा है और भी कई सारे ऐसे समाज में जो भी कार्य होते हैं जो कि ठीक नहीं होते हैं, उनके बारे में उन सामाजिक मुद्दों पे बात करनी होती है। फिर है परियोजना की गतिविधियों जैसे खाद्य सुरक्षा, स्वास्थ्य, कृषि, पोषण, प्रारंभिक पूंजीकरण निधि इत्यादि के अनुसरण में मदद करना। तो ये तो हो गया है मुख्य मुख्य कार्य जो उप समितियों के माध्यम से कराए जाते हैं। उप समितियां इनकी देखरेख करती हैं, कार्य उनको सौंप दिए जाते हैं तो वो करके उसका ब्यौरा जो है फिर CLF की मीटिंग में बताती हैं। अब यहाँ पर आपको बताएंगे कि CLF में कौन-कौन सी उपसमितियाँ होती हैं और उन उपसमितियों के क्या-क्या अलग-अलग कार्य होते हैं। तो उपसमितियों के सबसे पहले तो गठन हेतु मापदंड होने चाहिए। तो उपसमितियों का गठन करते समय क्या-क्या ज़रूरी बातें हैं जो कि ध्यान में रखनी चाहिए। तो संकुल संघ को उपसमितियों के निर्माण के लिए निम्न मापदंड पूरा करना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर है संकुल संघ की कम से कम तीन बैठक हो चुकी हो और 80 प्रतिशत ग्राम संगठन के प्रतिनिधि मासिक बैठक में भाग ले रहे हों। यानी कि जितने भी ग्राम संगठन संकुल संघ में जुड़े हैं, जैसे कि पाँच, आठ, दस, बारह जो भी ग्राम संगठन संकुल में जुड़े हैं, जिनको मिला करके ग्राम संगठनों को जोड़ करके एक संकुल का निर्माण हुआ है, तो संकुल में उन ग्राम संगठनों के जो पदाधिकारी हैं वो मीटिंग में जाते हैं। तो ग्राम संगठनों के जो पदाधिकारी हैं वो संकुल संघ में आ रहे हैं, तो सभी ग्राम संगठनों को जोड़कर 80 प्रतिशत जो ग्राम संगठनों के पदाधिकारी हैं वो संकुल की मीटिंग में उपस्थित होने चाहिए, हर माह जो संकुल की मीटिंग होती है। फिर तीसरा है संकुल संघ के मुख्य नियमों का अनुपालन कर रहा हो, यानी संकुल के जो भी नियम हैं उनका अनुपालन ग्राम संगठन के पदाधिकारी कर रहे हों, क्योंकि ग्राम संगठन के पदाधिकारी ही दीदियाँ संकुल में जाती हैं।
अब यहाँ पर आपको बताएंगे उप समितियों के निर्माण की प्रक्रिया क्या है। तो प्रतिनिधि निकाय की सहायता से निदेशक मंडल द्वारा संकुल संघ में उप समितियों का निर्माण किया जाएगा। प्रत्येक उप समिति में कम से कम तीन सदस्य होंगे, जिसका चुनाव प्रतिनिधि निकाय से करेंगे। प्रत्येक उप समिति में प्रतिनिधि निकाय में वैसे सदस्य शामिल होंगे जो निदेशक मंडल के सदस्य नहीं हैं पर प्रतिनिधि निकाय के सदस्य हैं। तो यहाँ पर ग्राम संगठनों की जो अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष दीदी जो जाती हैं संकुल की मीटिंग में, वो वहाँ पर जा कर के बैठती हैं। तो उन्हीं ग्राम संगठनों की पदाधिकारियों में से जो संकुल स्तरीय संघ की समितियां बनती हैं उसी से इसी सदस्य आदि निकाले जाते हैं, उन्हीं में से संकुल स्तरीय संघ के पदाधिकारी भी निकाले जाते हैं। अब वहाँ पर उप समितियां जो बनेंगी वो देखिए कैसे बनेंगी। संकुल संघ के निर्माण के तीन माह के अंदर निम्न उप समितियों का निर्माण करना चाहिए। पहली है सामाजिक पहल समिति, दूसरी है सामाजिक अंकेक्षण एवं परिसमिति जांच समिति, तीसरा है ग्राम संगठन अनुश्रवण एवं क्षमता विकास समिति। ये तीन समितियां तब बन जानी चाहिए जब संकुल स्तरीय संघ तीन माह पुराना हो जाता है। उसके बाद उपरोक्त समितियों के निर्माण के तीन माह के बाद, यानी कि ऊपर की तीन समितियां जो बन जाती हैं इसके फिर तीन माह के बाद जो है तीन और उप समितियों का गठन किया जाता है, जिसमें है पहली बैंक लिंकेज समिति, दूसरी है विपणन एवं खरीदारी समिति और तीसरी है आवश्यकता आधारित अन्य समितियां। तीसरे में यह है कि और भी कई प्रकार की आप समितियां आवश्यकता के अनुरूप बना सकती हैं। तो इस प्रकार से CLF के गठन के तीन माह बाद तीन प्रकार की समितियां बनेगी, फिर तीन माह बाद यानी छः माह हो जाएंगे तो फिर तीन और बनेंगी। इस प्रकार से समितियां बनती हैं। तब छः माह के बाद तीन लिखी हैं, जिसमें तीसरा है और भी समितियां, तो और में आपकी तीन से चार पाँच समितियां भी हो सकती हैं। अब पहली है कि सामाजिक पहल उपसमिति क्या होती है, इसके बारे में जान लीजिए, क्या कार्य करती है। तो सामाजिक पहल उपसमिति जो है इसमें प्रतिनिधि निकाय के तीन से पाँच सदस्य होते हैं। प्रतिनिधि निकाय क्या होता है, जो ग्राम संगठन के पदाधिकारी CLF की मीटिंग में जाते हैं वो प्रतिनिधि निकाय कहलाती हैं। उनमें से ही जितने भी दीदियां वहां पहुंचती हैं सभी ग्राम संगठन, अगर एक CLF में पांच ग्राम संगठन जुड़े हैं तो पांच की तीन तीन दीदी जो वहां पे जाएंगी, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष ग्राम संगठनों की, तो इस तरह से वहाँ पे सब इकट्ठे दीदी हो जाएंगी, तो उसी में से तीन या पांच दीदियों को लेकर के समितियां बनाई जाती हैं। तो यहाँ पर दे है कि जो सामाजिक पहल उप समिति है तीन से पाँच सदस्य हो सकते हैं इसमें, और इनका कार्य क्या होता है, संबंधित गांवों के महत्वपूर्ण सामाजिक मुद्दों को चिन्हित करना। सामाजिक मुद्दे मैंने आपको बताए हैं, नशाखोरी है, लड़ाई झगड़ा है, पारिवारिक क्लेश है, नाली का झगड़ा है, सड़क का है, जो भी मतलब सामाजिक समाज में होने वाली जो भी दिक्कतें परेशानी है उन मुद्दों को चिन्हित करना।
फिर है महिलाओं एवं बच्चों के स्वास्थ्य संबंधित अनिवार्य व्यवहार नियम में ग्राम संगठन को मदद करना। फिर है स्वास्थ्य, पोषण एवं साफ सफाई मुद्दों पर ग्राम संगठन एवं समुदाय को जागरूक करना। संबंधित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के साथ समन्वय स्थापित कर विशेषकर माताओं एवं शिशुओं को स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने की कोशिश करना। फिर है संबंधित सरकारी विभाग के साथ समन्वय स्थापित कर क्षेत्र में सुरक्षित पेयजल एवं साफ सफाई की व्यवस्था करने का प्रयास करना। फिर है ग्राम संगठन एवं समुदाय को विभिन्न सरकारी योजनाओं जैसे मनरेगा, विकलांगता योजना, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, इंदिरा आवास योजना, पारिवारिक लाभ योजना, मिड डे मील आदि के बारे में जागरूक करना। फिर है प्रखंड कार्यालय के साथ समन्वय स्थापित कर सदस्यों को विभिन्न सरकारी योजनाओं से जोड़ने का प्रयास करना। फिर है ग्राम संगठन एवं समुदाय को सामाजिक मुद्दों जैसे कि दहेज प्रथा, बाल विवाह, बाल मजदूरी, बालिका शिक्षा, घरेलू हिंसा, नशाखोरी, महिला अधिकार आदि मुद्दों पर जागरूक करना। फिर है ग्राम संगठनों में विवादों का निपटारा करना। ये जो सारे कार्य हैं ये सामाजिक पहल उपसमिति के माध्यम से करवाए जाते हैं। अब बात करेंगे दूसरी समिति है सामाजिक अंकेक्षण तथा परिसम्मति जांच समिति। इसका क्या काम होता है? तो यह समिति ग्राम संगठन एवं संकुल संघ द्वारा क्रय की गई सामग्रियों का सामाजिक अंकेक्षण एवं जांच करेगी। ग्राम संगठन में जो भी खरीदारी होती है, जो भी सामान खरीदा जाता है, और संकुल स्तरीय संघ में भी जो भी सामान खरीदा जाता है, फंड आता है सामान आदि खरीदने के लिए, उसकी जांच और सामाजिक अंकेक्षण करने का कार्य इस समिति का होता है। इसके अलावा और भी महत्वपूर्ण बताएंगे तो इस उपसमिति में प्रतिनिधि निकाय से कम से कम तीन सदस्य होते हैं। तीन दीदी इस सामाजिक अंकेक्षण परिसम्मति जांच समिति में रखी जाती हैं, जो कि ग्राम संगठनों की जो पदाधिकारी हैं उनमें से ही कोई तीन दीदी चुनी जाती हैं। तीन से पांच चुनी जाती हैं सामाजिक पहल उप समिति में, फिर बाकी दीदी में से तीन और चुनी जाती हैं इस वाली समिति के लिए। और ये जो समिति के सदस्य होते हैं ये किसी दूसरी समिति के सदस्य नहीं हो सकते। मतलब जो दीदी जिस समिति में रखी गई है वो उसी समिति का कार्य देखेगी, दूसरी समिति में नहीं हो सकती है। अब इस समिति के कार्य क्या होते हैं देख लीजिए। यह उपसमिति ग्राम संगठनों की बैठक में सम्मिलित होकर प्रतिनिधियों के साथ चर्चा करके सामुदायिक निवेश निधि के उपयोग की जांच करते हैं कि जो CIF का पैसा मिला है वो दीदियों ने अगर लिया है, ग्राम संगठन में आया, ग्राम संगठन से समूह की दीदियों में गया, तो उन्होंने इसका कार्य क्या किया, उपयोग कैसे किया। फिर है निर्धारित मद में ली गई राशि और सामुदायिक खरीदारी के अंतर्गत गई सामग्री की जांच करना, ये भी कार्य समिति का होता है। फिर है ग्राम संगठन द्वारा निर्धारित मद में ली गई राशि संबंधित मद में खर्च हुई है या नहीं, इसकी जानकारी लेना। फिर है प्राप्त ऋण राशि के अनुसार गुणवत्तापूर्ण चीज़ों की जानकारी लेना। फिर है ग्राम संगठन द्वारा लिए गए ऋण की समयानुसार वापसी की जांच करना। तो इस प्रकार से इस समिति के कार्य होते हैं। और जिस भी समूह में दीदी ऐसे जुड़ी हैं, कह सोचती हैं कि मान लीजिए एस सी I F का पैसा लिया है, कोई भी नहीं पूछ रहा है। देखिए हर कार्य धीरे धीरे होता है। मान लीजिए ग्राम संगठन बन गए, सी I F आ गया, दीदी ने उधार ले भी लिया है, अभी CLF नहीं बन पाया है, तो जब CLF नहीं बन पाया है तो फिर कैसे क्या होगा। लेकिन जैसे जैसे कार्य आगे बढ़ेगा, समूह आगे बढ़ेंगे, तो ये सारे कार्य जो है वो करवाए जाएंगे, समितियाँ जो है जाँच करेंगी। अब तीसरी है अनुश्रवण एवं क्षमता विकास समिति। तो इस समिति में भी ग्राम संगठन की जो पदाधिकारी होंगी उनमें से तीन से पाँच दीदी को रखा जाएगा। इस उप समिति का निम्नलिखित कार्य होता है। पहला कार्य क्या है कि ग्राम संगठनों द्वारा जमा किए गए माइक्रो प्लान का अवलोकन कर ग्राम संगठन के ऋण वापसी रिकॉर्ड पर स्वीकृति के लिए कार्यकारिणी समिति को प्रेषित करना। फिर है ऋण वापसी तालिका के आधार पर ग्राम संगठनों की प्रारंभिक पूंजीकरण राशि की वापसी पर समीक्षा करना। अगर ग्राम संगठन नियमितता ऋण वापसी नहीं करती है तो ग्राम संगठन को प्रेरित करना कि आवश्यक रणनीति तैयार करना। फिर है ग्राम संगठनों एवं सामुदायिक साधन सेवियों के प्रशिक्षण की जरूरतों का आकलन करना एवं प्रशिक्षण की ट्रेनिंग आदि की व्यवस्था करना। फिर है ग्राम संगठनों की बैठक में भाग लेना एवं उनके कार्य प्रगति का अवलोकन कर समीक्षा करना। फिर है ग्राम संगठनों के गुणवत्ता कार्यों की प्रगति की समीक्षा निर्धारित सूचकों के आधार पर करना और इसे गति देने के लिए आवश्यक रणनीति तैयार करना। फिर संकुल संघ के खाता बही के नियमित संधारण का मूल्यांकन करना। ये सारे कार्य होते हैं इस समिति के। अब बात करते हैं बैंक लिंकेज समिति की। तो बैंक लिंकेज समिति में भी प्रतिनिधि निकाय के तीन से पाँच दीदी होती हैं और इसका जो कार्य होता है वो क्या है कि संबंधित बैंक शाखाओं के साथ समन्वय स्थापित कर ग्राम संगठनों को समूहों का बैंक खाता खोलने एवं क्रेडिट लिंकेज के लिए आवश्यक दस्तावेज उपलब्ध कराना। फिर है ग्राम संगठन के द्वारा समूहों को बैंक खाता खोलने एवं क्रेडिट लिंकेज संबंधित दस्तावेजों को निरीक्षण उपरांत संबंधित बैंक शाखा में जमा करना एवं जल्द निष्पादन के लिए बैंक शाखाओं के साथ समन्वय स्थापित करना। फिर है समूहों के खाता खोलने एवं क्रेडिट लिंकेज में गति लाने के लिए बैंक लिंकेज कैंप का आयोजन करना। समूहों के बैंक ऋण वापसी पर समीक्षा करना। अगर ऋण वापसी नियमित नहीं है तो संबंधित ग्राम संगठन के साथ आवश्यक रणनीति तैयार करना। फिर है बैंक मित्र यानी कि बैंक सखी के कार्यों का मूल्यांकन करना और उन्हें सहयोग करना, ये बैंक लिंकेज समिति का कार्य है। फिर है संबंधित बैंक शाखाओं के साथ सामाजिक मासिक बैठक करना एवं समूहों का बैंक ऋण वापसी समूहों द्वारा तैयार किया गया माइक्रो प्लान एवं ऋण की जरूरतों पर चर्चा करना। फिर है ग्राम संगठनों का श्रेणीकरण एवं आंतरिक अंकेक्षण कार्य का समन्वय करना।
अब बात करेंगे विपणन एवं खरीदारी समिति की। तो इस समिति में कम से कम तीन सदस्य होंगे जो विभिन्न ग्राम संगठनों से होंगे और किसी अन्य दूसरे समिति के सदस्य नहीं होंगे। इसके कार्य क्या है कि यह समिति सूक्ष्म योजना का पुनरावलोकन करेगी, सामग्रियों का क्रय करेगी, नहीं खरीदारी करेगी, जो भी सामान खरीदना है उस समिति के माध्यम से खरीदा जाएगा, वितरण एवं अनुश्रवण करेगी। यह समिति सामग्री एवं सेवाओं की प्राप्ति में तमाम सामुदायिक रसीद नियमों का पालन सुनिश्चित करेगी। समिति तमाम अभिश्रवों की जांच कर भुगतान एवं क्रय की गई सामग्री के वितरण की अनुशंसा करेगी। समिति प्रत्येक मद के लिए दर की अनुसूची एकत्रित करेगी, सुरक्षित रखेगी और यह क्रय विक्रय से संबंधित निर्गत राशि के लिए उपयोगिता प्रमाण पत्र भी जारी करेगी। यह सामुदायिक निवेश निधि के प्रस्तावों का मूल्यांकन करने में ग्राम संगठन और संकुल संघ की मदद करेगी। बहुत ध्यान से इन समितियों का समझ लीजिएगा। अगर आप इन समितियों में जुड़ती हैं तो आपको इसी प्रकार से कार्य दिए जाएंगे। उप समिति के कार्यों की समीक्षा कैसे होती कि जो कार्य कर रही हैं वो ठीक प्रकार से हो रहे हैं, क्या कुछ कर रही हैं, उसकी समीक्षा। तो उप समिति के कार्यों की समीक्षा निदेशक मंडल द्वारा किया जाएगा। उप समिति के कार्यों की समीक्षा मूल रूप से उप समितियों द्वारा बनाई गई कार्य योजना एवं रिपोर्ट के आधार पर किया जाएगा। प्रत्येक उप समिति प्रतिनिधि निकाय या निदेशक मंडल की बैठक में अपनी कार्य योजना के अनुसार रिपोर्ट जमा करेंगी और उप समिति द्वारा जमा किए गए रिपोर्ट पर चर्चा के बाद प्रतिनिधि निकाय या निदेशक मंडल द्वारा अनुमोदित किया जाएगा। तत्पश्चात प्रत्येक उप समिति के लिए अगले माह का कार्य योजना तैयार किया जाएगा। तो बैठक में ही संकुल संघ की बैठक में उप समितियों के लिए कुछ कार्य योजनाएं दी जाती हैं कि आपको अपने अपने क्षेत्र में अपने अपने कार्यों को इस प्रकार से ये सब करके रिपोर्ट तैयार करके हमको देनी है। तो ग्राम संगठन के जो पदाधिकारी हैं वही उप समितियों में जाके जुड़ती हैं। तो फिर संकुल की उपसमितियां बनने के बाद वे कार्य करती हैं और उसके बाद संकुल की मीटिंग में जब जाती हैं तो सारी रिपोर्ट वहाँ पर सौंपती हैं, तैयार करके देती हैं। तो इस प्रकार से संकुल संघ की उप समितियों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। आशा करते हैं कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। बहुत लोगों का प्रश्न आएगा कि दीदी क्या उप समितियों को कोई मानदेय मिलता है और या CLF की जो पदाधिकारी हैं, अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष, उनको क्या कोई मानदेय मिलता है या नहीं मिलता है, मिलता है तो कितना मिलता है। तो इस पर मैं अगली वीडियो लेकर के आऊँगी। अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, जितना अधिक कमेंट आएगा तो हम उस वीडियो को जरूर बनाएंगे। तो दीदी यहाँ पर जो है संकुल संघ की उपसमितियां हैं, जो पदाधिकारी हैं उनको तो लाभ मिलते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन कैसे कहाँ ये सारी जानकारी आपको बनाए रखनी होगी, उसके लिए वीडियोस देखने होंगे। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आई हैं, वीडियो पहली बार देख रही हैं समूह से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल पर वीडियो जरूर देखें, इसके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।